हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Genuine Classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। राजस्थान प्रदेश के अंदर सेशन 2022-23 में अध्ययनरत b.Ed धारी छात्र छात्राएं, इसके अलावा जो डीएलएड कोर्स कर रहे हैं जिनका इसी वर्ष इनरोलमेंट हुआ है या जो सेकंड ईयर में हैं या इसके अलावा जो फाइनल ईयर में हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि मैं बात करने वाला हूं डीएलएड कोर्स और b.Ed कोर्स कर रहे विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति योजना की कौन कौन सी स्कॉलरशिप आपको मिलती है, कौन कौन से विद्यार्थी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्या क्राइटेरिया होता है, कैसे फॉर्म भरा जाता है, कब तक फॉर्म की लास्ट डेट है, सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। लगातार आपके कमेंट आते हैं कि सर स्कॉलरशिप कौन कौन सी मिलती है b.Ed स्टूडेंट्स के लिए। तो यहां पर खास बात यह है कि आपको पता ही है कि अगर आप b.Ed कर रहे हैं तो आपका दो साल का b.Ed होगा ग्रेजुएशन होने के बाद में, और दो साल के अंदर जो भी आपका अमाउंट लग रहा है, जो भी आपका यहाँ पर फी लग रहा है, वो पूरा का पूरा आपको रिफंड हो जाएगा स्कॉलरशिप के द्वारा। तो ये मौका आप गंवाए नहीं, फॉर्म जरूर लगाएं। तो कौन सा फॉर्म है, कौन सा डिपार्टमेंट आपको स्कॉलरशिप देता है, इसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो एंड तक आपको वीडियो को देखना है। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं सामाजिक अधिकारिता विभाग की जो स्कॉलरशिप है, समाज कल्याण डिपार्टमेंट जिसे हम कहते हैं एसजीई, और इसके द्वारा आपको सभी जो उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना है इसके तहत इसको जाना जाता है। और यहाँ पर जो आपके जो सेकेंडरी क्लासेज हैं या जो सीनियर क्लासेज हैं या जो आपके यहाँ पर ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, सभी कोर्सेज के लिए छात्रवृत्ति मिलती है। तो यहाँ पर अगर आप b.Ed कर रहे हैं तो b.Ed में जितनी भी फीस आपकी लगती है फर्स्ट ईयर के अंदर, फाइनल ईयर के अंदर, जो भी फीस आपकी लग रही है, सारी की सारी फीस आपकी रिफंड हो जाएगी। हो सकता है कि यूजी कोर्सेज के अंदर एक निश्चित फीस रिफंड होती है, लेकिन b.Ed में एक प्रोफेशनल कोर्स है, जो भी आपकी फी लग रही है पूरी रिफंड कर दी जाती है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर हम बात करें समाज कल्याण छात्रवृत्ति योजना की बात करें, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना की बात करें, जून महीने से इसके फॉर्म चल रहे हैं। जो भी कोर्सेज में विद्यार्थी इनरोल हो रहे हैं इसका फॉर्म लगा रहे हैं, ठीक है ना। अभी इसके जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो तीस नवंबर है। तो b.Ed वाले तो अभी काउंसलिंग ही चल रहा है, कुछ का एडमिशन हो चुका है, किसी का भी नहीं हुआ है। जिनका एडमिशन हो गया है वो अपना फॉर्म जरूर लगा दें। तो ये जो समाज कल्याण छात्रवृत्ति योजना है किन किन विद्यार्थियों के लिए है, कौन कौन सी कैटेगरी के लिए है, ये इंपॉर्टेंट बात है। तो यहां पर जो एससी कैटेगरी है, एसटी कैटेगरी है, इसके अलावा आपके यहां पर जो ओबीसी कैटेगरी में बीपीएल धारी हैं उन कैंडिडेट्स के लिए भी है, और इसके अलावा आपके एसबीसी कैटेगरी, ईबीसी कैटेगरी जो है इनके लिए भी छात्रवृत्ति योजना का लाभ मिलता है। तो जिन कैटेगरियों का मैंने नाम लिया है, अगर आप इनकी छात्र हैं, छात्राएं हैं, इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके परिवार की जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख से ज्यादा नहीं है, तो आप लोग जरूर इसके लिए फॉर्म लगाएं। फॉर्म चल रहे हैं, ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं, एसएसओ आईडी से आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं। बड़ा आसान है फॉर्म लगाना, बस आपको डॉक्यूमेंट्स का ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो आपके परिवार की जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके लिए आपको एक प्रूफ देना पड़ता है। आपका यहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट लगता है। आपके पिताजी माताजी जो भी परिवार में कमाते हैं उसका आपको यहाँ पर आय प्रमाण पत्र देना होगा। तो आय प्रमाण पत्र में दो गजेटेड ऑफिसर है, उनके साइन होते हैं, बिल्कुल उनके फोन नंबर वगैरह सब कुछ सारी डिटेल डलती है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो आय प्रमाण पत्र है सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। इसके अलावा जो आपका जन आधार कार्ड है ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है। जैसे पहले भामाशाह कार्ड होता था, वैसे ही अभी जन आधार कार्ड होता है, जिसमें जो परिवार की मुखिया है वो महिला होती है, जो भी आपकी माता है, जो भी परिवार की मुखिया है, उसमें आपकी जितनी भी डिटेल है, आपके परिवार में जो भी मेंबर्स हैं, वो कितनी इनकी इनकम है, क्या डिटेल है, सारी उसमें मेंशन होती है। तो आपके पास में जन आधार कार्ड होना चाहिए। आपका जो जन आधार कार्ड है वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। और इसके अलावा अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं, देखो भाई आप पहले से छात्रवृत्ति ले रहे हैं फिर तो इतनी दिक्कत नहीं आती है, आपका अलग से पोर्टल रहता है, आपको पता ही है, एसएसओ आईडी में जाके आपको जो फॉर्म लगाना होता है तो अलग से पोर्टल होता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको नए सिरे से एक तरह से एसएसओ आईडी बनानी होगी, फॉर्म भरना होगा, ठीक है ना। और इसके लिए आपको सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, आपकी दसवीं के मार्कशीट, बारहवीं के मार्कशीट, मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, आपकी जो ग्रेजुएशन की मार्कशीट है, सभी मार्कशीट आपको लगानी होंगी, सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, आय प्रमाण पत्र, जन आधार कार्ड, आधार कार्ड, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके सबमिट होंगे। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स तो जरूरी है। साथ में आपके पास बैंक का डिटेल होना चाहिए, पूरा बैंक अकाउंट होना चाहिए। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है, आपने जो फीस दी है कॉलेज के अंदर उसकी रिसिप्ट आपके पास में होनी चाहिए, वो भी कॉलेज के लेटर हेड पर लिखी हुई होनी चाहिए, पूरा विवरण होना चाहिए, साइन होने चाहिए, और वो भी पूरा मतलब टाइप करा के आपको पूरा देना होगा, तभी वो मान्य होगा। तो भाई आपने इतनी फीस जो है कॉलेज वालों को दी है, उसका प्रूफ मांगा जाता है जो कॉलेज के लेटर हेड पर और प्रिंसिपल के उसमें साइन होते हैं, तब जाके वो मान्य होगा। तो ये आपको जो है अपलोड करना होगा। जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताए हैं ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स वेबसाइट पर अपलोड होते हैं, एसएसओ आईडी के द्वारा फॉर्म लगाते हैं तब ये अपलोड होंगे। तो जब आपका सक्सेसफुली हो जाएगा तो आपका फॉर्म भर जाएगा। तो अभी भी समय है, जिनका एडमिशन होता जा रहा है, जिनको कॉलेज मिलती जा रही है, वो सभी b.Ed वाले, और अभी वैसे बीएसटीसी का तो हुआ ही नहीं स्टार्ट, तो जो b.Ed वाले विद्यार्थी हैं फॉर्म जरूर लगाएं। वैसे उम्मीद है डेट आगे बढ़ेगी, क्योंकि अभी बहुत सारे कोर्स हैं जिनका एडमिशन नहीं हुआ है, क्योंकि ये सभी कोर्सेज के लिए छात्रवृत्ति योजना है, तो ये जब तक चलती रहेगी जब तक आपके एडमिशन कंप्लीट नहीं होंगे। लेकिन जिनका एडमिशन हो गया है वो इंतजार मत करिए, अपने डॉक्यूमेंट्स बनवा लो। वैसे सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होंगे, सिर्फ आपको जो है आय प्रमाण पत्र नया बनवाना पड़ता है, छह महीना पुराना जो आय प्रमाण पत्र है वो मान्य नहीं होता है, इस बात का आप लोग को ध्यान रखना है। तो ये तो रही आपके समाज कल्याण की स्कॉलरशिप की बात। अब हम बात करते हैं मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना, क्योंकि समाज कल्याण एक पर्टिकुलर कैटेगरी के कैंडिडेट्स को मिलती है, लेकिन जो यहाँ पर राजस्थान मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना है ये सभी कैटेगरी कैंडिडेट को मिल सकती है, चाहे आप जनरल से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी से हो, किसी भी कैटेगरी से हो।
लेकिन इसके लिए क्या क्राइटेरिया होता है, आपके परिवार की जो वार्षिक आय है वो 5 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, राजस्थान के मूल निवासी होने चाहिए। तीसरी बात जो है यहां पर मैं बताना चाहूंगा, आपकी ट्वेल्थ के अंदर 60% कम से कम होनी चाहिए। अगर 60% से कम है तो आप इसमें फॉर्म नहीं लगा सकते, क्योंकि इसमें पर्टिकुलर कुछ स्टूडेंट को ही ये स्कॉलरशिप दी जाती है। प्रति साल इसके अंदर जो है आपको पूरी फीस नहीं मिलेगी कि आपने जो है B.Ed में सत्ताईस हजार रुपए जमा कराए हैं तो पूरी की पूरी आपको फीस मिल जाए। इसमें ओनली आपको पांच हजार रुपए फीस मिलेगी, लेकिन ये तब तक मिलेगी जब तक आपका कोर्स में एनरोलमेंट है, जब तक आप पढ़ रहे हो। जैसे आपका दो साल का होता है तो आपको दस हजार रुपए मिलेंगे, अगर आपका तीन साल का है तो आपको पंद्रह हजार रुपए मिलेंगे, चार साल का है तो बीस हजार मिलेंगे। तो ऐसे आपको हर साल पांच हजार रुपए दिए जाते हैं मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना के तहत जो हायर एजुकेशन कर रहे हैं उन कैंडिडेट के लिए। लेकिन ये सभी कैटेगरी के लिए कोई भी लगा सकता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, आपकी परसेंटेज साठ है बारहवीं में और आप इच्छुक हैं कि आपको छात्रवृत्ति चाहिए तो आप लोग यहां पर फॉर्म लगा सकते हैं। इसकी भी जो लास्ट डेट है वो यहां पर जो है तीस नवंबर है। तो दो स्कॉलरशिप के बारे में मैंने आपको बताया, समाज कल्याण और मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना, दोनों की जो लास्ट डेट है अभी फिलहाल के लिए तीस नवंबर है। तो आप लोग आपके पास का जो ई मित्र है, जो कियोस्क है, उससे फॉर्म लगा सकते हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए। आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जन आधार कार्ड, इसके अलावा मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, आपकी जो मार्कशीट्स हैं या जो आपकी फीस की रिसिप्ट है, वो सब कुछ यहां पर अपलोड होंगी। तो यहां पर बहुत सारे बच्चे कमेंट करेंगे डीएलएड कोर्स वाले, देखो इनका तो अभी तक जो है अलॉटमेंट लिस्ट नहीं हुआ है और आपको पता ही अभी तो काउंसलिंग प्रक्रिया स्टार्ट नहीं हुई, तो पहले काउंसलिंग प्रक्रिया होगी, फिर अलॉटमेंट लिस्ट जारी होगी, फिर आपका एडमिशन होगा, उसके बाद में आप फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि आपकी फीस जमा नहीं हुई है। तो बिना फीस जमा हुए आप लोग जो है यहाँ पर स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं लगा सकते। तो हो सकता है आपकी जो फॉर्म की डेट है वो एक्सटेंड हो जाए, लेकिन फिलहाल के लिए अभी जो B.Ed वालों को जिनका एडमिशन हो गया है वो फॉर्म जरूर लगाएं, क्योंकि आपकी पूरी की पूरी फीस रिफंड हो जाएगी अगर आप जो योग्य रखते हैं छात्रवृत्ति के लिए। तो सभी विद्यार्थी फॉर्म जरूर लगाएं, चाहे आप छात्र हो छात्राएं हो सभी, ठीक है ना। और प्राइवेट हो गवर्नमेंट कॉलेज हो, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। जरूरी नहीं है कि आपकी जो कॉलेज है वो गवर्नमेंट ही है, अगर आप प्राइवेट कॉलेज से भी हैं तो भी आप फॉर्म जरूर लगाएं। तो सारी बात आपको ध्यान रखनी है। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।